नमस्कार, आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश विशेष और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। यूपी के स्वास्थ्य मंत्री जय प्रताप सिंह के साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी रजत राकेश टंडन ने खास बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं स्वास्थ्य मंत्री ने क्या कुछ कहा।
हमारे साथ एक खास मेहमान है, जी हाँ, उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री जय प्रताप सिंह साहब हमारे साथ हैं। जय प्रताप जी, बहुत स्वागत है India News में आपका।
जी सर, नमस्कार।
नमस्कार जय प्रताप जी, बड़ी चर्चा हो रही है और आज बहस का टॉपिक भी यही है और उससे पहले हम आपसे बातचीत कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जिस हिसाब से आंकड़े बढ़ रहे थे, जो पीक हमने देखा, जो हालत लखनऊ की थी, वाराणसी की थी, प्रयागराज की थी, नोएडा की थी, गाजियाबाद की थी, लेकिन एक महीने के अंदर कैसे कंट्रोल किया आपने?
ये हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कुशल प्रबंधन, उनका निर्देशन और उनके मार्गदर्शन पर जिस व्यवस्था को हमने कड़ाई से पालन कराया, उस व्यवस्था के माध्यम से हमने अधिक से अधिक टेस्टिंग किया, टेस्टिंग के संसाधन बढ़ाए।
हाँ,
लगभग हमने तीन लाख उनसठ तीन लाख संतानवे हज़ार तक तीन लाख उनसठ हज़ार तक हमने टेस्टिंग अपना बढ़ाया प्रतिदिन, जिसमें एक लाख उनसठ हज़ार तो हमारा खाली R T P C R है, बाकी हमारा एंटीजन है।
ठीक है।
और उसी तरह आइसोलेट करना पेशेंट को होम आइसोलेशन में उसका पूरी तरह से मेडिकल किट के साथ देखभाल डॉक्टर के माध्यम से टेलीकॉलिंग करना, निगरानी समिति के माध्यम से नीचे संभावित लक्षण युक्त कोविड पेशेंट्स के पास पहुंचाना, मेडिकल किट पहुंचाना, उनका देखभाल करना, उनका टेलीकॉलिंग से उनका पूरा प्रबंधन करना, आर आर टीम के माध्यम से गांवों में सैंपलिंग कराना और उसी तरह शहरों में जो पहले से ही चल रहा था उसको भी सक्रिय करते हुए हर जगह इस तरह का हम लोग ने test test track and treatment treat करने का जो सिस्टम बनाया है उसको पूरी तरह से प्रभावी बनाना, उसका प्रबंधन पर क्रॉस चेकिंग करना, सभी जितने भी प्रशासनिक अधिकारी और समाज के लोग को साथ में भागीदारी लेके तब जाके हम लोग ने इस पर यहाँ पर नियंत्रण किया।
हम्म हम्म जयप्रताप जी, एक क्विक एक रिस्पांस टीम भी बनाई गई थी जो लगातार देख रही थी और प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि ट्रैक करिए, टेस्ट करिए, ट्रीट करिए और जहां पर दिक्कत हो वहीं पर उपचार करिए। उसी मॉडल पर आपने उत्तर प्रदेश में काम किया, क्योंकि लोग ये कह रहे थे कि अगर यूपी में जिस तरीके के आंकड़े आ रहे हैं, अगर ये आंकड़े इस तरीके से बढ़ते जाएंगे तो जैसे महाराष्ट्र की टैली चल रही वैसे ही यूपी की चलेगी। हालांकि वैसा हुआ नहीं, उतने केसेस बढ़े नहीं। कहां सत्ताईस हजार अट्ठाईस हजार एक दिन का केस था और अब सत्रह सौ बीस से भी नीचे आ गया।
जी, एक समय ऐसा था कि चौबीस अप्रैल को हमारा अड़तीस हज़ार केसेस निकले थे प्रतिदिन के हिसाब से, और तभी उसके उसी के आसपास नीति आयोग या कहीं से ये खबर आई हमारे पास कि जिस तरह से यूपी का ट्रेंड हो रहा है तो इकतीस तीस अप्रैल तक हमारा एक लाख प्रतिदिन की पेशेंट की होने की संभावना है।
हम्म हाँ हाँ
और उसी आठ दिन में एक लाख तो क्या, उसी अड़तीस हज़ार के बाद हमारा नीचे घटने लगा। हम जितना टेस्टिंग किए, जितना उसको आइसोलेट किए, जितना हमने कंटेनमेंट जोन बनाया, उसमें सख्ती से पालन करवाया, उसमें हर एक व्यक्ति का टेस्टिंग कराया, और इस तरह करके हमने प्रभावी ढंग से इस पूरे महामारी को नियंत्रण करने का पूरा प्रयास किया।
हम्म
और उसके साथ उपचार का तरीका भी जितना मैक्सिमम संसाधन बढ़ा पाए, उपचार करने के लिए भी हमने पूरा अपना ताकत झोंक दिया।
हाँ
और मुख्यमंत्री के निर्देश अनुसार और उनके मार्गदर्शन में कड़ाई से हम लोग ने एक एक चीज़ का उनके आदेशों का पालन किया।
ठीक है। जयप्रताप जी, हम देख रहे हैं लगातार पिछले दस बारह दिनों से खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो थे वो कोविड पॉजिटिव हो गए थे, उसके बाद जब वो निगेटिव हुए, स्वस्थ हुए, लगातार वो जिले वाइज दौरा कर रहे हैं, बाकायदा जाते हैं वहां पर, मीटिंग्स लेते हैं, जितने लोग इससे कंसर्न होते हैं उनसे मिलते हैं, कोविड का जो सेंटर है वहां पर भी जाते हैं, हॉस्पिटल्स भी जाते हैं, वैक्सीनेशन को भी देखते हैं। तो एक एक प्रोएक्टिव रोल हमको दिखा है मुख्यमंत्री का, और कम ऐसे प्रदेश हैं जहां पर इतना एक्टिव हमने देखा है कि हाँ भाई चीफ मिनिस्टर स्वयं ही सब जगह जा रहा है और खुद जायजा ले रहा है हर चीजों का।
बिल्कुल सही कहा आपने, आ, बहुत ही प्रोएक्टिव हमारे मुख्यमंत्री जी हैं और स्वयं जो व्यवस्था उनने बनाई है उसको ये देखने के लिए कि किसी में कहीं कमी ना आए, सभी प्रशासनिक अधिकारी, स्वास्थ्य के अधिकारी, हम सभी लोग पूरी तरह से सक्रिय रहे, क्रियाशील रहे।
हाँ हम्म हाँ
सभी जनप्रतिनिधि को भी सहभागिता करने के लिए उनका अनुरोध रहा और सभी लोग, सब मिलके, समाज के लोग मिलके उनके साथ खड़े होके इसका प्रबंधन करना, इसको टेस्ट करना, इसको ट्रैक करना और इसका ट्रीटमेंट करने का पूरा सुविधा उनने खुद जाके अठारह मंडलों में तो देखा ही है और अब इधर धीरे धीरे करके जनपदों में भी सिंगल सिंगल जनपदों में जाना शुरू कर दिया है, जहां किसी गांव में भी जाके सीधा आशा वर्कर से भी पूछते हैं कि इसमें आपके कितने पेशेंट हैं, कितना मेडिकल किट आपने दिया, क्या उसकी सूची बन के हमारे I triple C के केंद्र पर चला गया कि नहीं, वहाँ से कॉलिंग आता कि नहीं।
हाँ। हाँ।
जनप्रतिनिधि से भी पूछा जाता है कि आप लोग अपने क्षेत्र में होम आइसोलेशन के पेशेंट से बात कर रहे हैं कि नहीं।
जय जयप्रताप जी मैनेज जयप्रताप जी इसको इसको आपने मैनेज कैसे किया? क्योंकि लोग लोग भी ये जानना चाहेंगे कि यूपी मॉडल क्या है। जैसे महाराष्ट्र मॉडल की चर्चा करते हैं, पिछले वाले जो वेव थी उसमें भीलवाड़ा मॉडल की चर्चा थी, अब की यूपी मॉडल की चर्चा है और खुद मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने इसको कंट्रोल किया। हालांकि विपक्ष कह रहा था कि केसेस और ज्यादा थे, आपने आंकड़ों में फेरबदल किया। विपक्ष का यह आरोप भी था कि आपने आंकड़ों को छुपाया है।
मुझे लगता है कहीं ना कहीं विपक्ष का तालमेल विदेशी देशों से भी है, क्योंकि अगर आप देखेंगे, और आप तो स्वयं मीडिया में तो आप जानते होंगे, आज भी देश के विदेशी देश के बहुत सारे संस्थाएं हैं जो देश में पूरे अन्य देशों में आकलन करते हैं कि कितना केसेस कितना है और कितना उसमें रिकवरी हुआ है, कितने मृत्यु हुआ है।
हम्म हम्म हाँ
तो अमेरिका जैसे और विदेश के तमाम देश ऐसे हैं जो हमारे भारत पर बिल्कुल ये टिप्पणी करते हैं कि इन्होंने अभी तक अपना आंकड़े को सही नहीं बता रहे, इसके कारण से इतना होना चाहिए, इतना होना चाहिए, एक अनुमान लगाते हैं। और भारत के जो प्रबंधन है जो हम लोग स्वयं अपना तैयार किए हैं, चाहे प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हो, चाहे हम स्टेट में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के नेतृत्व में हो, हम ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि हमको आंकड़े छुपाने की क्या ज़रूरत है।
हाँ
जिस तरह से विपक्ष अगर इस तरह के बयान देते जाता है और पूरे भारत में उनके बड़े बड़े विपक्ष के नेता भी इसी तरह का बोल रहे हैं, तो ये जो प्रसारण आप देख कर रहे हैं, ये प्रसारण खाली खाली हमारा उत्तर प्रदेश में थोड़ा है, ये तो पूरे विश्व में प्रसारण हो रहा है।
हाँ हाँ हम्म ठीक है।
अंग्रेजी में भी, हिंदी में, पूरा विश्व देख रहा है कि भारत अपने आप प्रबंधन इतना अच्छा कर रहा है, मगर भारत के अंदर राजनीतिक लोग स्वयं इस बात का खंडन करते हैं और कहते हैं कि यहाँ अच्छा काम नहीं हो रहा है, तो हम अपने देश को तो बदनाम कर रहे हैं। आपको राजनीतिक लाभ मिले या न मिले, मगर आप अपने देश को बदनाम कर रहे हैं, आप उनके सारे हेल्थ वर्कर को बदनाम कर रहे हैं, उस सारे प्रशासनिक तंत्र को बदनाम कर रहे हैं कि आपका वो हो ही नहीं रहा।
हम्म
अगर आप कहते हैं उत्तर प्रदेश में अच्छा नहीं हो रहा है तो आप कहते हैं महाराष्ट्र में अच्छा हो रहा है, किसी देश में अगर भाजपा नहीं है तो उसका उल्टा कहते हैं।
जय बिल्कुल ठीक है जयप्रताप जी, आप जी जयप्रताप जी, ब्लैक फंगस के भी बहुत केसेस आ रहे हैं उत्तर प्रदेश में, सात सौ के ऊपर रिपोर्टेड केसेस हैं फिलहाल अब तक। ब्लैक फंगस को ट्रीट करने के लिए आप क्या कर रहे हैं? डेडिकेटेड हॉस्पिटल्स कैसे बनाया है? क्या इसके लिए भी रिस्पॉन्स टीम्स बनाई है? इंजेक्शंस नहीं मिल रहे हैं, कमी है, उसके प्रोक्योरमेंट के लिए यूपी गवर्नमेंट क्या कर रही है?
आ, पहली बात तो ब्लैक फंगस के लिए जो एक दवाई है एम्फोटेरेसिन, इसका तो पूरा, क्योंकि पूरे देश में ये केसेस निकलने लग गए, तो केंद्र सरकार ने इसमें सभी कंपनियों से बात करके उनका उत्पादन को नियंत्रण में कर लिया है, और उनका उत्पादन जब होता है तो उसी के माध्यम से केंद्र सरकार अपने माध्यम से उसको आवंटन हर राज्य में कर रहा है।
एम्फोटेरिसिन बी। हम्म हाँ
हमको भी प्रतिदिन जितना भी उत्पादन होता है उस हिसाब से हमारा रेशियो जो मिलता है उतना मिलता है, और उसको हम हर एक मेडिकल कॉलेज या जहाँ जहाँ भी हमारी व्यवस्था होती है वहाँ पर उसको सप्लाई कर देते हैं। अब इधर लगभग हम लोग को डे टू डे जो मिलता है, अब इधर पर्याप्त मात्रा में अगले तीन चार दिन में मिलने वाला है, जिससे हम उसको कंट्रोल कर ले जाएंगे।
हाँ ठीक है जयप्रताप जी, एक एक हाँ ब्लैक फंगस हम्म
आ, दूसरी बात, जो ब्लैक फंगस जितने केसेस निकल रहे हैं वो हमारे ज़्यादा करके पीजीआई मेडिकल कॉलेज।
ठीक है ठीक है, बात पूरी करिए जयप्रताप जी आप।
जी
जी जयप्रताप जी, ये हाँ
आ, मैं कह रहा था कि जितने भी मेडिकल जो केसेस निकल रहे हैं हमारे पीजीआई मेडिकल कॉलेज। ठीक ठीक है राम।
जी जी जयप्रताप जी, एक सवाल एक सवाल और है जयप्रताप जी, आवाज अगर आपको मिल रही हो। जयप्रताप जी एक सवाल और है, अब ये ये समझना चाहूंगा और आखिरी सवाल मेरा आपसे, थर्ड वेव को लेकर योगी सरकार की तैयारी क्या है?
थर्ड वेव को लेके हम लोग पूरी तरह से सक्रिय हैं।
हाँ,
जितने भी आशंकाएं आ रहे हैं या जितने भी हमको एडवाइजरी मिल रहे हैं आई सी एम आर या वैज्ञानिक से या विशेषज्ञ डॉक्टर से, ये कहा जा रहा है कि अठारह साल के नीचे बच्चे प्रभावित हो सकते हैं।
हाँ, हम्म,
उसके लिए paediatric I C you medical colleges में और paediatric I C you district hospital में और नीचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर माने सी एच सी पर भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं। सारे संसाधन, वेंटिलेटर, जो भी उसके लिए उपकरण चाहिए, मैन पावर का ट्रेनिंग, एनेस्थेटिक पीडियाट्रिक का ट्रेनिंग, ये सारी चीज़ साथ साथ चल रहे हैं। और इस जून के महीने के अंत तक हमारे जितने भी हमारा संभावित हमको जो बना के तैयार रखना पूरे उत्तर प्रदेश में, वो पूरा हमारा जून के अंदर तक तैयार भी हो जाएगा, क्रियाशील भी हो जाएगा।
ठीक है, ठीक है जयप्रताप जी, आप जुड़े, आपका बहुत शुक्रिया। उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप सिंह हमारे साथ थे, हमारे साथ।
और वहीं CM Yogi Adityanath ने नवनिर्वाचित पचपन हजार ग्राम प्रधानों के साथ संवाद किया और ये संवाद वर्चुअल तरीके से किया गया। बैठक में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी मौजूद रहीं। CM Yogi Adityanath ने ग्राम प्रधानों से संवाद करते हुए कहा कि कोरोना को हराने के लिए गांव में साफ सफाई और लोगों को कोरोना महामारी के प्रति जागरूक करना होगा। इसके साथ ही सीएम ने प्रधानों को गांव के विकास का भी पाठ पढ़ाया। सीएम का ग्राम प्रधानों के साथ संवाद, नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों के साथ ये संवाद किया गया है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों के साथ वर्चुअल संवाद किया। बैठक में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी मौजूद थी। इस दौरान सीएम ने ग्राम प्रधानों को कोरोना महामारी से बने हालात पर काबू पाने का मंत्र दिया और साथ ही गांव के विकास का भी पाठ पढ़ाया। वर्चुअल संवाद के दौरान सीएम ने प्रदेश के विभिन्न जिलों के ग्राम प्रधानों से बातचीत भी की। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में ग्राम प्रधान अलर्ट मोड पर रहे। इस समय अगर कोई कंपटीशन है तो वो है कोरोना मुक्त गांव बनाने की तेजी। सीएम ने कहा कि पहले के सर्वेक्षण में केवल बत्तीस फीसदी गांव में कोविड उन्नीस वायरस पाया गया था। इसके अलावा मानसून से पहले गांव में उचित सफाई और स्वच्छता की जरूरत है।
बाहर से कोई भी व्यक्ति गांव में आता है उस पर निगाह रखना। उस व्यक्ति के लिए पहले गांव के बाहर ही पंचायत भवन में या विद्यालय में रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था करना, उसकी प्रॉपर जांच करवा लेना। और जांच कराने के बाद जब आप इस बात को संतुष्ट हो जाएं कि इस व्यक्ति में कोरोना के कोई लक्षण नहीं, तो व्यक्ति गांव में जा सकता है। अन्यथा आपको गांव में एक पूरी सतर्कता बरतनी पड़ेगी। अब एक प्र, एक प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, कंपटीशन होना चाहिए कि मेरे गांव, मेरा गांव कोरोना मुक्त गांव।
हमने सर्वे सर्वे कराया था, केवल बत्तीस फीसदी गांवों में ही कोरोना के संक्रमण पाए गए थे। तब भी हमारे अड़सठ फीसदी गांव ऐसे थे जिनमें कोरोना का कोई संक्रमण नहीं था। यानी गांव के लोगों ने अपने पुरुषार्थ से, अपने परिश्रम से अपने गांव को सुरक्षित रखा। लेकिन हमें अभी भी लापरवाही नहीं बरतनी है। तो सबसे पहले कोरोना से बचाओ। दूसरा, बरसात आने वाला है और बरसात जब आती है तो बरसात अपने साथ कभी बहुत बार बीमारी भी लेके आती है। देखिए, इसी में मस्तिष्क ज्वर और दिमागी बुखार भी आता है, मलेरिया भी आता है, डेंगू भी आता है, कालाजार भी आता है, चिकनगुनिया भी आता है, तमाम अन्य प्रकार की बीमारियां भी आती हैं, जल जनित बीमारियां भी आती हैं और विषाणु जनित बीमारियां भी आती हैं। इन सभी बीमारियों से बचाव के लिए भी हमें अभी से प्रयास करना होगा और ये प्रयास स्वास्थ्य विभाग का नंबर बाद में आता है, ग्राम पंचायत का नंबर पहले आता है बचाव में, क्योंकि साफ सफाई आपने प्रतिदिन तय कर लिया कि भाई मुझे अपने गांव को साफ रखना है, कोई गंदगी नहीं होगी, गांव का पानी नालियों से बहे लेकिन गांव की नालियां साफ सुथरी हों। सुबह साफ सफाई, दोपहर में सैनिटाइजेशन और शाम को फॉगिंग। अगर सप्ताह में ये तीन बार या दो बार भी हो जाए तो गांव आपका दर्शनीय हो जाएगा, लोग वहां देखने के लिए आएंगे।
नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों के साथ वर्चुअल संवाद में सीएम ने कहा कि प्रदेश खुद की अच्छी हालात में लाने में सफल हुआ। वर्तमान समय में हम ऐसे हालात में हैं कि कोविड की दूसरी लहर को खत्म कर सकते हैं।
हमारा प्रयास हो कि कोटे की दुकान में हर जरूरतमंद को उसके लिए स्वीकृत और अनुमन्य खाद्यान्न जरूर मिले, उसमें घटतौली न हो। अगर हम ये काम अपने गांव में बिना भेदभाव के करते, याद रखना अब आप ग्राम प्रधान बन चुके हैं, अब आपकी कोई पार्टीबाजी नहीं, जिसने वोट दिया वह भी, जिसने नहीं दिया वह भी आपका अपना है। ये समय है जब आप लोगों की सेवा करके लोगों का दिल जीत सकते हैं। ठीक है, जो लोग आपका समर्थन किए होंगे उन लोगों के साथ आपकी सहानुभूति होगी, लेकिन कार्य पात्रता का जब मामला आएगा तो हम किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करेंगे। किसी का शौचालय, किसी का मकान, प्रधानमंत्री आवास योजना में, मुख्यमंत्री आवास योजना में मकान उपलब्ध करवाने की व्यवस्था, किसी गरीब को पेंशन देने की व्यवस्था, किसी विधवा को पेंशन देने की व्यवस्था, या फिर कोई गरीब है, बीमार है, कोई व्यवस्था नहीं, आयुष्मान भारत का कार्ड उसका बनवाइए, पांच लाख रुपए की स्वास्थ्य सुविधा उसको मिल सकती है, प्रधानमंत्री जी ने पहले से ही उपलब्ध करवाया है।
इस मौके पर राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने भी नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों को कोरोना महामारी से बचाव के लिए हर संभव कदम उठाने को कहा।
आपके पास काफी फंड है, बजट है। ऐसा नहीं है कि भाई हमारे पास फंड ही नहीं है तो हम क्या करें।
गांव का सर्वे करवाकर और सबके साथ मिलकर प्रायोरिटी तय कीजिए। सबसे पहले क्या काम होना चाहिए, दूसरे नंबर पर क्या काम होना चाहिए, कोई गली मोहल्ला छूटना नहीं चाहिए। राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की जितनी योजनाएं हैं सभी का लाभ उसको मिले, इसके लिए हर हफ्ते प्रयास करते रहिए। पर्यावरण का भी ध्यान रखिए मित्रों। ऑक्सीजन की कमी और ऑक्सीजन का कितना महत्व है वो कोरोना ने हमें सिखाया। और जो ऑक्सीजन हमें मिलता है वो पर्यावरण से मिलता है, ये पेड़ पौधों से मिलता है। और इसी वजह से गांव में तय कर लीजिए। और एक भाई हमारे प्रोफेसर ने अच्छी तरह से बताया कि हमारा जितना भी पॉन्ड्स वगैरह है इसके आसपास हम पौधारोपण करेंगे, सड़कों के आसपास पौधारोपण करेंगे। कोई गवर्नमेंट लैंड है तो इजाजत लेकर उस पर बड़ा पार्क बनाइए, पेड़ पेड़ों को लगाकर, तो लोग, गांव के लोग वहां बैठ सकते हैं। तो ऐसे कई काम हैं मित्रों जो आप अच्छी तरह से कर सकते हो।
नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों के सामने कोरोना महामारी को गांव में काबू करना बड़ी चुनौती है। सीएम के साथ संवाद में सरकार के गाइडलाइन को समझते हुए गांव को कोरोना मुक्त करना इन प्रधानों के लिए बड़ी चुनौती होगी। Bureau report, India news, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
Aligarh में जहरीली शराब पीने से दस से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, जबकि एक को गंभीर हालत में जे एन मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। गांव के दो देसी शराब के ठेके को सील करा दिया गया और आरोपियों के खिलाफ एन एस ए के तहत कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं और इस मामले में आबकारी विभाग के कुछ अधिकारियों को निलंबित भी कर दिया गया।
यूपी अलीगढ़ में जहरीली शराब पीने से दस से ज्यादा लोगों की मौत की खबर से हाहाकार मचा हुआ है, जबकि एक को गंभीर हालत में जे एन मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। घटनास्थल पर डी एम एस पी के अलावा एस डी एम रंजीत सिंह, जिला आबकारी अधिकारी और वन अधिकारी भी पहुंचे हैं। गांव के दो देशी शराब के ठेके को सील कर दिया गया है। अलीगढ़ के जिलाधिकारी चंद्रभूषण सिंह ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है। जांच में जो भी निकल कर आएगा उसी आधार पर कार्रवाई की जाएगी। शराब पीकर कई लोगों की मौत हुई। गांव में मचा हड़कंप। आधा दर्जन से ज्यादा लोगों की मौत बताई जा रही है। गैस प्लांट के ट्रक ड्राइवर और ग्रामीणों में मौत, कई लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है।
इसके लिए हम लोग पूरा पुलिस और प्रशासन आ गए हैं। दुकान की सैंपलिंग कर ली गई है और इसकी जो पौवे वहाँ पे मिले हैं, आधे यूज़ के कुछ पौवे मिले हैं और दुकान के अंदर तो सैंपलिंग करके सील कर दी गई हैं। इस लाइसेंसी की बता रहे हैं कि एक दुकान और भी है यहाँ से, एक अंडला करके दो किलोमीटर दूर एक गांव है अंडला, वहाँ भी एक दुकान है, उसको भी हम लोगों ने आ, सील कर दिया, चेक करके उनके वो ले नमूने ले लिए गए। अगर दुकान का केस होगा तो उसमें अनुज्ञापी के विरुद्ध कठोरतम कार्रवाई की जाएगी।
वहीं अलीगढ़ वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा गठित छह टीमों ने तगड़ी कार्रवाई की है। तथाकथित ठेके के सेल्समैन, संचालक, पर्यवेक्षक समेत ठेका मालिक चारों को तत्परता से ही कुछ घंटों में हिरासत में ले लिया गया।
आज प्रातःकाल ग्राम करसुआ थाना लोधा यहाँ से सूचना प्राप्त हुई कि कुछ लोग शराब के सेवन करने से उनकी मृत्यु हो गई है। इस पे तत्काल गंभीरता से इसका संज्ञान लेते हुए आबकारी टीम और पुलिस की टीमें तत्काल वहां पर गांव में पहुंची और आबकारी की टीम के साथ जो संभावित ठेके थे उनको भी वहां पर सील किया गया, उनके सैंपल्स वहां पर लिए गए हैं। और इसके साथ ही मेरे एवं जिलाधिकारी अलीगढ़ जो हैं उनके द्वारा संयुक्त रूप से इस गांव का भ्रमण किया गया। वहीं पता चला कि एक पास के ही अन्य गांव अंड, अंडला में भी वहां पर कुछ लोगों की जो है तबीयत खराब है और उनको उपचार की आवश्यकता है, उनको वहां से जो है अस्पताल भेजा गया। इसके अलावा एक अन्य गांव जो कि छेरत नाम का है, जो कि थाना जमा क्षेत्र अंतर्गत पड़ता है, वहां से भी जो है इस तरह की सूचना प्राप्त हुई। इन सभी मामलों में जो लोग जिन्हें उपचार की आवश्यकता थी उनको अस्पताल भेजा गया है। वहीं पुलिस की छह टीमें इसमें गठित की गई ताकि तत्परता से इसमें वैधानिक कार्रवाई की जाए। टीमों के द्वारा तत्परता से इसमें अब तक तीन लोगों को जो है हिरासत में लिया गया, जिसमें प्रमुखता से इनका जो संचालक था, जो सेल्समैन था और इनका एक अन्य सहयोगी था, उसको पुलिस द्वारा हिरासत में लिया गया। और अभी अभी सूचना प्राप्त हुई है कि जो इसका ठेके का मालिक है उसको भी हिरासत में लिया गया है। इन सभी से सघन पूछताछ चल रही है। थाने पुलिस को संबंधित एडिशनल एस पी सी ओ को कठोरतम दंडात्मक कार्रवाई करने के लिए आदेश दिए गए हैं और गैंगस्टर अधिनियम और एन एस ए तक की कार्रवाई इसमें प्रस्तावित है और इन सभी के विरुद्ध जो है कठोर कार्रवाई के आदेश जैसे कि पहले भी जारी हैं। अन्य अभियुक्त यदि कोई हैं तो उनको भी शीघ्र हम लोग पूछताछ के बाद जो इनसे जानकारी प्राप्त होगी उस आधार पर इनको भी गिरफ्तार करेंगे।
जहरीली शराब पीने से हुई मौत की खबर पर आई जी मौके पर पहुंचे और उन्होंने भी हालत का जायजा लिया। उन्होंने पुलिस अधिकारियों को निर्देशित भी किया कि इसमें जो दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। आबकारी विभाग की टीमें भी जांच में जुट गई हैं।
देखिए, आज प्रातः काल में पुलिस को सूचना दी गई कि करसुआ गांव जो है वहां पर जो आई ओ सी एल का प्लांट है उस जगह पर दो व्यक्ति की डेड बॉडी मिली। पुलिस यहां तत्काल आई तो वहां पता चला कि ये शराब पीने से ये मौत हुई है। उसके बाद जब गांव से पता चला कि तीन और लोगों की गांव में भी मौत हुई। उसके बाद पुलिस ने जब आसपास पता किया, यहाँ पर कलेक्टर और एस एस पी सभी लोग आए और यहाँ जब पता किया तो ये पता चला कि यहाँ पर एक शॉप थी जिससे कि जो सरकारी दुकान थी ठेके की, वहाँ से लोगों ने शराब खरीदी थी और उस शराब को पीने से इन लोगों की मौत हो गई। अभी तक जो सूचना आई है कि जो अपमिश्रित जो शराब है उसके पीने से आठ व्यक्ति की मौत की अभी तक की सूचना आई है और दो से तीन व्यक्ति के डायलिसिस जो है वहाँ पर इलाज हॉस्पिटल में चल रहा है। पुलिस की ऑलरेडी टीम एस एस पी के नेतृत्व में खुद बनी हुई है और उसमें जो इसका ऑनर था यहाँ का, इस पर हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। इसके अलावा भी यहाँ पर जो यहाँ शराब देने वाला जो ठेकेदार था, जिसके दुकान से शराब खरीदी गई सरकारी ठेके से, उसको कहाँ से सप्लाई हुआ, इस चेन को भी हम लोग जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। हम लोग इस पर पूरी तरह से कटिबद्ध हैं और जल्दी ही इस पर कार्रवाई होगी। जो इनके नमूने थे, जो गांव में जो लोगों से मिले, जो लोग शराब पिए थे, और जो नमूने यहाँ पर जिस दुकान में जहाँ से ये सेल्स हो रहा था, इन दोनों नमूनों को ले लिया गया है और उनको केमिकल टेस्ट के लिए भेजा गया है।
खैर, अब देखने वाली बात होगी कि पुलिस आगे क्या कुछ कार्रवाई करती है। India News के लिए अलीगढ़ से महेश की रिपोर्ट।
पेशकश में फिलहाल बस इतना ही। नमस्कार।